नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल आरया न्यूज और मैं हूँ आपके साथ सत्यम गौर बुल्टन की सुरुबात करेंगे इस वक्त की कुछ एहम ख़बरों के साथ सबसे पहले बात करेंगे असम की आपको बता देख असम में बड़ते करोना के मामलों को देखते हुए मुकमंतरी हिमंत विश्वा सर्मा ने एक बड़ा फैसला लिया है और इस आदेश के मताबिक जनता एक जिले से दूसरे जिले में यात्रा नहीं कर सकेगी आज से अगले 15 दिन तक के अंतर ये यात्रा इस दन प्रदिकरन की ओर से जारी बयान्मिक के मताबिक आपको बता देख बिना रोक्टोक के अंदर जिला यात्रा की यहाँ पर वज़े से राजमे कोविट के मामले में गिरावट दर्ज नहीं की जा रही थी राज सरकार की ओर से जारी आदेश के मुताबिक मेडिकल इमरज किसी की अंतिम शब यात्रा और शेत्रा धिकारी उपायुक्त की लिखित मंजूरी के बाद ही अंदर जिला यात्रा शुरू की जाएगी और साथ ही आपको बता दे कि राजमे कोरोना के मामलों पर नियंतरन रखने और संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए मोकमंतरी हिमंत व अताबिक सभी दुकाने और व्यवसाइक प्रसिस्ठान हर दिन दोपहर एक बजे बंद हो जाएंगे एमसरिसी केस में भरती पर्यावरन विदी सुंदरलाल बहुगरा का सुक्रबार दोपहर बारा बजे के करीब निधन हो गया है और आपको बता दे कि सुंदरलाल बहुगरा कोरोना से संक्रमित थिव आपको बताते चलेगे कि चिपको आंदोलन के इस प्रिलता के निधन की खबर सुनकर पूरे राज में शोक की लहर है एम्स रिसी केस में भरती 94 साल परियावरर विद सुंदरलाल बहुगरा को करोना के साथ ही आपको बता दे कि निमोनिया भी हो गया था उन्होंने सिपेप मसीन सपोर्ट पर रखा गया था और उनका ऑक्सीजन सेचुरेशन लेबल 86 प्रतिसत बताया जा रहा था एम्स में आपको बताते चले कि चिकसक उनके बलट सुगर लेबल और ऑक्सीजन लेबल को संतुलित करने में जुटे हुए थे लेकिन उन्हें सपलता नहीं मिली वे डायप्टीज के भी मरीज थी कोविड आईस्यू वार्ड में भरती भवगडा को अब एन आर बी एम मास्क के माध्यम से यहाँ पर आठ लीटर ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया था संस्थान के चिक सुकू की टीम उनके स्वास्थ की लगातार निगरानी वा उप्चार में जुटी हुई थी लेकिन उनको बचाया नहीं जा सका उनका अब निधन हो गया है चले महारास्ट का रुक कर लेते हैं महारास्ट में नकसल विरोधी अभ्यान को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है महारास्ट के गड़ चिरॉली में पुलिस और नकसलियों के बीच मुटभेड हुई है जिसमें 13 नकसलियों के मारे जाने की खबर सामने निकल कर आई है डी आई जी संदीप पटील ने यहाँ पर इसकी पूरी जानकारी दी है तो आपको बता दे कि पोलिस और नक्सलियों के बीच मुटभेड हुई है इसमें कई नक्सली मारे जाने की ख़बर सामने निकल कर आई है गर्चराउली के जंगलों में आपको बता दे कि मुटभेड हुई है पोलिस और नक्सलियों के बीच मुटभेड में 13 नक्सली धेर हुए है बड़ी और अहम खबार आपको बता रहे हैं बड़ी सबलता हाथ लगी है यहाँ पर नक्सलियों को मार गिराया गया है और जंगलों में ये मुटभेड हुई है जिसमें 13 नकसली मारे गए हैं बड़ी और आहम ख़वर आपको बता रहे हैं पोलिस और नकसलीों के बीच मुटभेड हुई है जिसमें आपको बता दे कि 13 नकसली यहां पर मार गिराए गए हैं गर्चरॉली के जंगलों में ये मुटभेड हुए पुलिस और नक्सलियों के बीच मुटभेड में 13 नक्सलि मारे गए हैं और इस दौरान आपको बता दे कि पुलिस कर्मी यहां पर फायरिंग करते हुए नजर आया है पुलिस कर्मियों ने इन 13 नक्सलियों को मार गिराया है आपको बता दे कि इस दौरान दोनों तरफ से फाइरिंग हुई आमने सामने जिसमें जाबाज सिपाहियों ने तेरा नक्सलियों को धेर कर दिया।